नमस्ते दोस्तों दोस्तों मैं मेरी YouTube channel Alpesh gardening में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और आज दोस्तों मेरा पूरा टॉपिक ग्रीन टी के ऊपर है, तो दोस्तों वीडियो में बने रहिए। दोस्तों आज मैं इस ग्रीन टी की कटाई करने वाला हूं। दोस्तों आप देख सकते हो ग्रीन टी कैसी हो चुकी है। दोस्तों ऐसी हो जाए आपके घर पे तो दोस्तों आप भी इसी तरह से कटाई कर दे। दोस्तों मैं अकेला ही वीडियो शूट कर रहा हूं और अकेले ही काट रहा हूं, इसलिए दोस्तों मैंने कटाई वाला वीडियो आपको पूरी तरह से दिखाया नहीं है। लेकिन दोस्तों कटाई करना कोई नई बात तो है नहीं, आप छुरी से भी काट सकते हो, घर की कैंची से भी काट सकते हो और मेरी तरह सिक्रेटर हो तो सिक्रेटर वाली कैंची से भी आप कटिंग कर सकते हो। दोस्तों ग्रीन टी की कटाई किए हुए सात दिन हो चुके हैं और आप देख सकते हो सात दिनों में बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिला है हमें। दोस्तों जब सर्दियाँ स्टार्ट होती है तभी ग्रीन टी के ऊपर फूल आते हैं, तभी इस तरह से कटाई कर दे। अब दोस्तों चौदह दिन हो चुके हैं और चौदह दिन में आप देख सकते हो पूरी तरह से हरी हरी दिख रही है ग्रीन टी। और दोस्तों चाय बनाने के लिए इसकी कटाई भी हो चुकी है, देख सकते हो आप उस साइड वाली। और दोस्तों इसी तरह से चाय की पत्तियों को काटते रहे तो ही बहुत ही अच्छी तरह से नई पत्तियाँ आती रहेगी। और दोस्तों मैंने कई जगह पर देखा हुआ है कि चाय की पत्तियाँ बड़ी हो जाती है तो बांध देते हैं। दोस्तों ऐसा ना करें। दोस्तों आप इस चाय की पत्ती को देख सकते हो, खुली हुई कितनी खूबसूरत दिख रही है। और दोस्तों इस नल के बाजू में ही हमने लगाई हुई है, क्योंकि दोस्तों एक्स्ट्रा पानी गिरने से मिट्टी जो है वो ज़्यादा गीली रहती है और ऐसी जगह पर ही चाय की पत्ती बहुत ही अच्छी तरह से बढ़ती रहती है। दोस्तों ये जो रस्सी से बंधी हुई चाय है वो आप ध्यान से देखना। दोस्तों ऐसी गलती आप कभी ना करें, क्योंकि दोस्तों आप ध्यान से देखोगे तो नई पत्तियों को निकलने के लिए जगह ही नहीं मिलेगी दोस्तों, और पुरानी पत्तियां बांधी हुई है तो पुरानी में से कैसे निकलेगी नई पत्तियां। इसीलिए दोस्तों आप रेगुलरली चाय की पत्तियों को काटते रहे और ऐसी गलती ना करें। और दोस्तों ये जो आप चाय की पत्ती को देख रहे हो ये बहुत पुरानी चाय की पत्ती है और ये जो छोटी वाली चाय की पत्ती है वो नई चाय की पत्ती है। पुरानी चाय की पत्ती में से मैंने दो तीन जड़ें निकाल के यहाँ पर लगा दी थी, तो वो बहुत ही अच्छी तरह से लग चुकी है दोस्तों। और दोस्तों इस चाय की पत्ती को यूज़ करते हुए तीन साल हो चुके हैं और दोस्तों उनकी जड़ें भी है वो मिट्टी से ऊपर आ चुकी है। इसीलिए दोस्तों मैं आज इन्हें नीचे से उखाड़ के थोड़ा सा कटिंग करके फिर से उसी जगह पर मिट्टी खोद के लगा दूंगा। दोस्तों पुरानी चाय हो जाती है तो ऐसी प्रॉब्लम होती ही है दोस्तों। और दोस्तों इसका यही सोल्यूशन है। और दोस्तों देखा आप लोगों ने, थोड़ा सा खींचने से ही मिट्टी से बड़ी आसानी से निकल आई। और दोस्तों इसकी अभी मैं कटाई कर देता हूँ। और दोस्तों मैंने जिस तरह से कटाई की है उसी तरह से आप भी कटाई कर दे दोस्तों। और दोस्तों ज़मीन के अंदर चार से पाँच इंच का खड्डा कर दे। दोस्तों मेरा कहने का यही मतलब है कि दोस्तों इतना खड्डा करे कि ग्रीन टी की जो जड़ें होती है वो पूरी तरीके से मिट्टी में समा जाए। और दोस्तों इसी तरह से मिट्टी से सारी जड़ों को कवर कर ले और अच्छे से हाथों से दबा दे। और दोस्तों इसी तरह से कटिंग करके ग्रीन टी को लगाने से बहुत ही जल्दी सेट हो जाती है। और दोस्तों ग्रीन टी के अंदर आपको लगे कि पूरी जड़ें हिलने लगी है तब आप समझ जाओ कि इनकी जड़ें जो है वो मिट्टी से बाहर निकल आई है। और तब आप इसी तरह से ट्रीटमेंट कर दे, यानी कि निकाल के कटिंग करके फिर से लगा दे। और दोस्तों उसके बाद अच्छे से पानी डाल दे। और दोस्तों ये काम आपने गर्मियों में किया हुआ हो तो दोस्तों रोज़ ही पानी डाल दे।
और दोस्तों, मान लो कि आपके यहाँ बहुत ही कम धूप आ रही हो, वैसी जगह पर भी चाय की पत्तियों को बड़ी आसानी से आप लगा सकते हो। दोस्तों, आप जिस चाय की पत्ती को देख रहे हो, उस चाय की पत्ती को सुबह ही दो घंटे की धूप लगती है और उसके बाद धूप लगती ही नहीं है। फिर भी आप देख सकते हो चाय की पत्ती को बहुत ही अच्छी तरीके से बढ़ रही है। और दोस्तों, जिस चाय की पत्ती को धूप कम लगती हो, उसे पानी भी कम चाहिए। इसलिए दोस्तों, अच्छे से मिट्टी सूख जाए, उसके बाद पानी डाल दे। दोस्तों, अगर आपने धूप में चाय की पत्ती को लगाया हुआ हो तो दोस्तों सर्दियों में तो एक दिन छोड़ के डाल सकते हो और गर्मियों में आप डेली थोड़ा थोड़ा पानी डाल दिया करें। दोस्तों, ग्रीन टी में आप किसी भी प्रकार की खाद डाल सकते हो, यानी कि केंचुए की खाद, गोबर की खाद, गोडवीड और ग्रीन टी को ज़मीन में और गमले में भी बड़ी आसानी से लगा सकते हो और ग्रीन टी को आप फुल सनलाइट में भी आराम से रख सकते हो और कम सनलाइट वाली जगह पे भी ग्रीन टी को आप आराम से लगा सकते हो।